मित्रों, आज मैं जो Kavita सुना रहा हूँ उसका शीर्षक है भारत माँ का आंचल। यह Kavita बदलते भारत की विसंगतियों पे है और सन 2002-2003 में लिखी गई है। Kavita इस प्रकार है। माँ अपना आंचल फैला ले, तेरी गोद में छिप सोना चाहता हूँ, तुझसे लिपट रोना चाहता हूँ, मुझे गले से लगा ले। पढ़ा लिखा डिग्री पाई, तेरे आशीष से एमए बीएड की मार्कशीट बनाई, पर माँ अब भी दर दर फिरता हूँ, कोई नोट माँगता है, कोई वोट माँगता है, कोई सिफारिश और कोई एक्सपीरियंस, पर देखता नहीं कोई नौकरी का है कितना इमरजेंस। पुलिस कोर्ट कचहरी से तो राम बचाएँ, नज़रों में पड़ते ही सौ सौ जाएँ। लड़कियों की संख्या हो गई है कम, उधर मेरी माँ की तबीयत नरम, फिर भी बाबू को चाहिए रोटी गरम, घर पे मैं ही रोटी पकाता हूँ, पच्चीस की उम्र में अपनी हाड़ी गरमाता हूँ। यारों ने कहा कर लो शादी, पेपर में झट से इश्तहार निकलवा दी, पर वहाँ बैंक बैलेंस वालों का मेला, हम रह गए केवल निगल के केला। बहना अब तक कंवारी है, मॉडलिंग की मारी है, रोज जेब खर्च बढ़ता जाता है, मुंह पर पाउडर क्रीम उतराता है। शरीर से है कांटा, पूछा क्यों तो लगा दिया चांटा। स्लिम बॉडी का ज़माना है, मिस वर्ल्ड कॉन्टेस्ट में जाना है, मिस्टर वर्ल्ड को तुम्हारा जीजा बनाना है। बाबूजी की पेंशन और भैया का टेंशन, दोनों का कर दूं मेंशन। भाभी को रोज लगावे पड़े डायबिटीज़ का इंजेक्शन, भैया की कमाई पर ही घर चलता है, बंदा साइड बिजनेस करता है, केरोसिन ब्लैक करने का पर ईमानदारी से। सुना है आजकल सेल्समैन की बड़ी मांग है, पर हर के मुंह में झाग है। बताते हैं चलते चलते हो जाते थक के चूर, तब जा मिलता है चारा झूर। किसानों ने धंधा बदल दिया है, बीज की जगह सीमेंट बोते हैं, ईंट बुकाते हैं, मकान बनाते हैं और दलाली कमाते हैं। शिक्षकों के पैरों तले ज़मीन खिसक गई है, बच्चों की आवाज़ सिसक गई है। अब पढ़ना पढ़ाना नहीं चाहता कोई, केवल अपनी गाड़ी बढ़ाना चाहता है। सेठ दिन रात सोता है, सरहद पर सैनिक रोता है, रोज युद्ध होता है, चोर पुलिस को माल खोता है। डॉक्टर हर बीमारी को कैंसर या एड्स बताता है, पचास चक्कर लगवा हमें सताता है, फंसने की बारी आने पर खुद चंपत हो जाता है। ऐसे में माँ केवल रोना ही आता है, रोना ही आता है। यदि आपको यह Kavita पसंद आई हो तो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि बार-बार मैं इस तरह की कविताओं के साथ आ सकूं। मित्रों के लिए और समाज के लिए यलगार हो, उद्गार हो।